नमस्कार किसान भाईयों, आज की वीडियो बहुत काम की होने बाली है, क्योंकि आज हम धान में BPH, मतलब माहुतेला पर बात करेंगे, कैसे हम पेक्सलोन बाला रिल्ट पासकते हैं, जैसे कि धान में पूरी तरीके से माहु भी मर जाए, वो हमारी फसल को लंबे समय तक सुर कामेटोजन 50% WG, जो 5 सल पेले धान में माहु के लिए बेश्ट दबाव मानी जाती थी, जो माहु को तो मारती थी, और लंबे समय तक फसल को सुरक्षय परदान भी करती थी, मगर दो-तिन सालों में देखा गया है, ये माहु को पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं कर पा रही है, दुकानदार बोलते हैं, इसके साथ आप पीवीडा मिला 70% या फिर PPMC मिला कर डालो, इससे आपको अच्छा याड़ मिलेगा, मगर मैंने इन दोनों दबावों को मिला कर डाला है कोई जादा फाइदा नहीं मिला, माहु की जादा मातरा होने पर ये कंट्रोल नहीं कर पा रही है, मेरे एक भाई के खिर्ट में बहुत जादा मातरा में भूरी और काली माहु लग चुकी थी, उन्होंने बायों की टर्गेट दबा ली और स्प्रेक कर दिया, दू तो नहीं हम पायमोटोजन के साथ बायो की टारगेट को मिलाकर इस्प्रे कर दें, अगर हम बायो की टारगेट को अकेला ही स्प्रे करते हैं, तो यह साथ से आठ दिन बाद फिर हमारे खेत में महू लग जाएगी, और डवल से स्प्रे करना महँगा पड़ जाएगा, इसके यह फिर मैंने उत्पम कंपणी का पायमोटोजन लिया, जो मुझे मिला 3,000 रुपे पतिकुलो के हिसाब से, इसका देल्ट हमें मिलता है 15-20 दिन, और हमने टारगेट ली एक एकड के आती है 500 रुपे की, तो टारगेट को हम 2 एकड में डालेंगे, तो उसका खर्च हो अगा 300 रुपे, टोटल मिलाकर हमारा 500 रुपे करका खर्चा आएगा, मैंने मेरे खेत में बायो की टारगेट और पायमोटोन को मिलाकर स्प्रे किया है, इसका रिजल्ट मुझे सांदार मिला है, मेरे खेत की पूरी तरीके से माहू भी मर चुकी है, और आज इस्प्रे की दस दिन हो चुके हैं, अभी तक मेरे खेत में माहू नहीं आई है, अगर आपके खेत में माहू बहुत ज्यादा मातरा में हो, तो आप इन दोनों दबाओं को मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं, आपको रिजल्ट 101% मिलेगा, माहू तो मारेगी और सांद में लंबा रिजल्ट भी आपको मिलेगा, तो दोस्तों जानकारी अच्छे लगई हो तो वेडियो को लाइक और चुनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद